हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी गूगल एडसेंस का यूज करके अपनी वेबसाइट पे एडस प्लेस करोगे एंड जो एडस प्लेसमेंट होने वाली है वो काफी बढ़िया होने वाली है उससे आपको हाई CTR मिलने वाला है अगर आपकी एडस एडसेंस का साइट पर अपने लगा रखा है और आपको क्लिक नहीं मिल रहे हैं तो कहीं एडस प्लेसमेंट जो हो सकता है गलत आपने किया ह तो ad placement मैं आपको बताऊं कि कहां कहां पर करना है जिससे आपको high click through rate मिले और आपकी earning भी decent हो जाए चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं blogging, SEO, make money online से related, adsense related जानकारी आपको चाहिए तो यह channel आपके लिए इस channel को visit करके देख सकते हैं चलिए फड़ फड़ वीडियो को सुरू करते हैं ओके दोस्तों अभी मैं अपने laptop screen पे आ चुका हूँ सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैं किस site पे यहाँ पे ads place करके दिखाने वाला हूँ तो यहाँ पे मैंने अपने wordpress का dashboard open किया है यहाँ पे आप देख सकते हैं यह website loanpatrika.com अब यहाँ पे मैं ads place करके आपको दिखाने वाला हूँ देखिए यहाँ पे यह website है और जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था कि भाई आसानी से आप AI tool का use करके Google AdSense अप्रूब करके उसे काफी अच्छा पैसा कमा सकते हो तो वो वीडियो आप देख लेना यहाँ पे मैंने बता रखा है ठीक है अप्रूब AdSense से 40,000 per month कैसे आप easily earn कर सकते हो तो उसी को द्यान में रखते हुए basically यहाँ पर यह site है ठीक है अब इसे मैंने बना लिया अब इस पर ads place कैसे करना होता है वो आप समझेए जब आपने AdSense अप्रूब ले लिया तो जाता से जाला click through rate हमें कैसे मिलेगा ठीक है तो देखो सबसे पहले तो अगर आप AdSense अप्रूब करवाना चाते हो तो यह design यूज करना इस पर Google AdSense अप्रूब जल्दी मिलता है यह generate press का theme है देखो यहाँ पर blogging skill.com भी है यह भी generate press theme पर बना हुआ है इस पर देखो Google AdSense अप्रूब भी हो चुका है ठीक है तो Google AdSense अप्रूब के लिए best theme मैं generate press को बोलूँगा बहुत ही बढ़िया होता है अब यहाँ पे हम कैसे ads place करेंगे उसके लिए सबसे पहले Google AdSense भी आपको open कर लेना है and WordPress dashboard open कर लेना और सबसे पहले plugin में जाना add new plugin पे click कर देना और हम यहाँ पे use करने माले है एक plugin जिसका नाम है add inserter और यह काफी perfectly काम करता है तो यहाँ पे आपको लिख देना है add inserter add inserter लिखने को बास search करिए add inserter जब आप install कर लोगे ना करके activate कर लेना है आपको मैंने अल्रेडी activate कर लिया है अब आपको setting में जाना है और आपको यहाँ पे दिखेगा add inserter add inserter पे आपको click कर देना है अब add inserter में आने के बाद अब हमें google adsense भी login कर लेना है यह add inserter हम open होने देते हैं और हम चलते हैं google adsense के अंदर तो google adsense के अंदर basically हम मान लेते हैं कि हमारी site approved है और यहाँ पर loanpatricka.com को मैंने approval के लिए भेज भी दिया है मैंने एक ही article लिखा है और यहाँ पर मैंने भेज दिया कि भाई आप approval दो मुझे और यहाँ पर मैं content डालता रहूंगा यह reject करते रहें के resubmit करता रहूंगा और यह content जाता रहेगा इस site ठीक है तो यहाँ पर मैं आज आता हूँ यहाँ पर सबसे पहले तो देखो आपको ads पर आना है जब ads पर आओगे तो सबसे पहले देखो अभी के time पर सबसे पहले आपको auto ads definitely on करना है अगर आप auto ads on नहीं कर रहे हो तो गलती कर रहे हो सबसे पहले auto ads on करना है और यहाँ पर देखो ये icon बना हुआ है edit का इस पर आपको click कर देना है इस पर जैसे ही आप click करोगे auto add को आपको on कर देना है better click through rate अभी के time पर आपको auto add से ही मिलने वाला है ठीक है and यहाँ पर देखो हमारा यहाँ पर data फेच हो चुका है और हमारी website पर mobile में कुछ इस तरह से ads जो हैं वो दिखने वाले है ठीक है तो ठीक है अब हम desktop पर भी देख लेते हैं desktop पर यहाँ पर देखो कुछ इस तरह से हमारा ads दिखने वाला है ठीक है तो यहाँ पर हमने दोनों जगप फेच कर लिया अब हम mobile वाले पर एक बर क्लिक कर लेते हैं तो सबसे पहले देखो इसमें कुछ चीजें है intent driven format यह बीटा वर्जन में है लेकिन बहुत ही बढ़िया काम करेगा इस पर आप क्लिक करिए and यहाँ पर add intents पर क्लिक करिए अब आपको I acknowledge पर क्लिक कर देना है अब देखो यहाँ पर यह इसलिए हम यहाँ पर डाल रहे हैं इसमें क्या होगा ना बहुत से intent driven intent driven ads आप देखो यहाँ पर नीचे की तरफ example add intent anchor यह float करता हुआ हमरी website पर इस तरह से दिखेगा और यह हमें click through rate अच्छा देगा इस पर clicks होने के chances ज़्यादा हैं तो इसको हमें enable कर लेना है back करते हैं overlay format में हमें यह तीनों ads रखना है anchor ads, side rail ads, vagonate ads यह ads रखना है add नीचे की तरफ आओगे तो vagonate ads frequency अब क्या रखना चाहते हो जो vagonate ads हमें दिखता है जब हम एक page से दूसरे page पे जाते हैं उसी बीच में हमें पूरे display पे blur करके एक ads दिखे जाती है तो maximum जो article होते हैं वो 5 minute से जादा लोग नहीं पढ़ते हैं तो 5 minute हम basically वहाँ पे डालेंगे और 5 minute बाद जैसे कोई दूसरा page विजिट करेगा हमें तुरंट ads दिखी जाएगा उन्हें basically user को ठीक है यहाँ पर उसके बाद यह on होने के बाद यहाँ पर हमें कुछ भी off करने की ज़रुत नहीं है आप बैक करते हैं बैक करने के बाद देखो in page format में तीन option है यह बहुत ही important है ठीक है तो banner ads तो हम यहाँ पर चेक कर दिये है multiplex ad को भी आपको चेक करना है और related search एक new ad आया है यह बहुत important है अब देखो पहले link ad होगा करता था जिस पे हमारे content के हिसाब से link ad दिखता था ठीक है ऐसा लगता था कि हाँ हमारा content है और user click कर देता था same उसी तरह से related search है आपकी website के images को analyze करेगा आपके content को analyze करेगा और ऐसा उसमें ads दिखाएगा कि user को लगेगा कि भाई यह तो content है और उस पे वो click कर सकता है ठीक है तो इस ते बहुत ज़्यादा को click मिलेगा तो related search को आप enable कर देना आपको बेहतर यहाँ पे click through rate मिलने वाला है और आपकी earning decent हो जाएगी अब यहाँ पे देखो fine tune your ads यह beta version में है तो basically यहाँ पे आपको इसे enable कर देना है और enable करने के बाद minimum number of ads आपको कितना रखना है ठीक है यहाँ पे देखो 8 है तो ठीक है 8 ही रख देने चाहिए तो यह देखो इसमें 530 pixel का distance बता रहा है तो यह by default जो है इसे यही रहने दीजेगा and यहाँ पे optimize existing ads पे यहाँ पे uncheck कर दीजेगा इसे आपको बढ़िया result मिलेगा ठीक है अब हम back करते हैं और यह भी setting हो चुका है अब हमें basically क्या करना है हम चाहते हैं किसी जगह प क्लिक करके उसका URL एड कर सकते हो लेकिन मुझे हर जगह आड दिखाना है ठीक है अब हम यहाँ पे apply to site पे click कर देंगे and save button पे click कर देंगे अब हमारा यह auto ads on हो चुका है अब हमें क्या करना है अपनी site पे manual ads भी कुछ place करने हैं ताकि हमें अच्छा result मिले ठीक है तो by add unit पे करेंगे and add unit पे click करने के बाद display पे हम click करेंगे सबसे पहले तो देखो हमें display यह इड पर दिखाना है ठीक है display स्पॉंसिव ही रखना है आपको ठीक है कॉपी करते हैं कोड को एंड हम वर्डप्रेस डैस्बोर्ड में जाएंगे और यहां पर पहले वाले पर देखो मैंने एक एड यूनिट पहले से जनरेट किया है तो बिफोर पोस्ट है यह ठीक है तो आपको एक एड यूनिट और क्र हों देखें तो केवल पोस्ट को चेक करना है बाकि को आपको अंचेक रखना है एंड यहां पर देखो बीफोर हम बीफोर कॉंटेंट यहां पधने वाले है ठीक है तो यह बीफोर कॉंटेंट हो गया और सेव बटन पर हम क्लिक कर देंगे अब यह हमारा एक एड यूनित यहां पर manual जो ads है वो हमने यहां पर place कर दिया, अब side पर चलते हैं, एक बार side को refresh करते हैं, और यहां पर आप देखो मैंने side को refresh किया, तो सबसे पहले देखो यह before post वाला ad यहां पर दिख रहा है, अब before post वाला ad एक चीज setting में दिखाता हूं, before post वाला ad है वो देखो post में और home page पर है, यह post में दिखेगा, home page पर दिखेगा, before post ठीक है, और इसको आप category, tag, search pages, static pages में भी on कर लेना, and save button पे click कर लेना, तो यह before post वाला जो है न, यह हमें हर जगा चाहिए, and यह दूसरा वाला जो हमारा ad unit है, यह वाला देखो, दूसरा जो हमने before content डाला है, वो केवल post म होना चाहिए, अब हमने save कर लिया है, इसको save कर लेते हैं, एक बार और, अब हम अपनी site पर चलते हैं, कोई post open करते हैं, ठीक है, how to get personal loan with low source, civil score in 2024, तो इसे हम open करते हैं, जब हम इसे open करते हैं, तो यहाँ पे देखो, सबसे पहला ads हमें कौन सा दिखेगा, यहाँ पे देखो हो रहा है, यह हमारा before post, ठीक है, before post, and just title के नीचे देखो, एक blank space आ रहा है, यह हमारा before content, तो यह दो ads पे सबसे ज़्यादा हमें impression देखने को मिलता है, सबसे ज़्यादा clicks देखने को मिलता है, तो यह दो ads हमारे होने ही चाहिए, अपनी site पर, and यहाँ पे उसके बाद हमारा featured, यह images वगरा आएंगे, and उसके बाद यह सारी चीज़े हमारी यहाँ पे चलेंगी, ठीक है, अब यह दो ads तो compulsory है, एक ads हम यहाँ पे use करने वाले हैं, sidebar में, ठीक है, sidebar में use करेंगे, तो उसके लिए चलते हैं, अपने site पर, and यहाँ पे हम adsense open करेंगे, इसे हम done करेंग और एक add unit or generate करेंगे हम, ठीक है, तो यहाँ पे add unit का नाम हम दे देंगे sidebar 1, ठीक है, हमने यहाँ पे sidebar 1 दे दिया, and इसे हम create कर देंगे, अब यह create हो गया, अब इसको copy करना है, and यहाँ पे आपको चलना है, अपने wordpress dashboard में, और यहाँ पे third वाले हम इस code को paste कर देंगे, and यहाँ पे हम इसे basically चाहते हैं, कि है हमारा sidebar वाला हर जगा दिखे, ठीक है, हम चाहते है sidebar वाला हमारा हर जगा दिखे, and इसे हम अभी यहाँ पे disable रखेंगे, ठीक है, इसे disable रखना है क्योंकि यह sidebar में हमें लगाना है, and इसे हम save button पे click कर देंगे, अब save button पे यह click हो गय अब आपको appearance में जाना है, widgets में जाना है, widgets में जाने के बाद, अब हम यहाँ पे add inserter का slot number 3 में हमने एक code लगाया है, तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ category के ऊपर, सबसे ऊपर ठीक है, यहाँ पे मैं दिखा दिखा देता हूँ आपको, यहाँ देखे plus button है, स code block 3 में है, आप जिस भी block में डाल रहे हो, वो block आपको select करना है, and इसको हम एकदम top पे use करने वाले हैं, ठीक है, ऊपर, category को ऊपर हम use करेंगे, तो यहाँ पे आ चुका है, और इसे update बटन पे हम click कर देंगे, तो इस तरह से हमारा ads placement हो गया, अब इसी तरह से आपको after paragraph 2, ठ save करने लिए थे, save हो गया, इसे हम अब चलते हैं, पनी site पे, home page पे एक बार चलते हैं, और फिर एक post open करते हैं, ठीक है, तो देखो कोई भी post open हो रहा है, तो यहाँ पे एक sidebar में blank ad आ रहा है, तो यहाँ पे हमारा एक ad दिखना चाहिए, एक यहाँ पे, मतलब front पे 3 ads दिख रहा है, दो ads और लगाएंगे, इससे ज़्याद हम use नहीं करेंगे, तो एक ads हम use करने वाले हैं, just after paragraph 2, एक और दो, यह दो paragraph है, आप देख सकते हो, एक paragraph यह हो गया, और एक paragraph यह हो गया, इन दो paragraph के बाद हम एक ad यूज करेंगे, बस इतना ही use करने वाले हैं, तो हम अपने ads sense में जाएंगे, इसे हम done कर लेते हैं, और एक और add unit create कर लेते हैं, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, after paragraph 2, ठीक है, after paragraph 2 हम यहाँ पे create कर देते हैं, और यह add unit हम copy करेंगे, और copy करने के बाद हम अपनी site पे जाएंगे, wordpress के dashboard में जाएंगे, setting के add inserter में जाएंगे, और after paragraph 2 ह हम इसे select करेंगे, तो हम fourth वाले block में आते हैं, यहां पर paste कर देते हैं code को, और यहां पर post के अंदर हम चाहते हैं, कि after paragraph, यहां पर आफटर paragraph select करना है और यहां पर हमें दो लिख देना है, तो यह दो paragraph के बाद यह हमारा add जो है, वो दिखेगा, अभी save button पे हमने click कर दिया अभी ये save हो गया अब हम इसे refresh करके देखेंगे एक बार और इसे refresh करने के बाद अभी देखो यहाँ पे blank add दिखने लगा ठीक है तो यहाँ पे हमें इतने जगाँ पे ads प्लेस करना है हमारा auto ads add on हो चुका है और manual ads जहाँ जहाँ पे लगाना है वो मैंने आपको बता दिया बस इतना आप यूज करिए आपको बेहतर result मिलेगा Google AdSense की तरब से आपको click through rate अच्छा मिलेगा और revenue भी आप अच्छा generate कर पाओगे अगर आपको ये video helpful लगा हो वीडियो को like करिए blogging, SEO, make money online से related जादा वीडियो आपको चाहिए तो चैनल को subscribe करिए और comment में अपने suggestion दिए दीजिए video topics को बताइए धन्यवाद करिंट